सागर, सूर और चंद्रमा की तरहा चंचल, चमच्ती और मद्गूश करतेने वाली मतवाली पेम कहानी है चंद्रकांदा एक इंतकामी दहती पेम कहानी है चंद्रकांदा सुलक्ती हैरत अंगेज पेम कहानी है ये चंद्रकांदा चुनारगर रियासत के महराच शिद्दक के सिपह सालारों को तलाश थी तिलिस्म के रख्माले दारोगा की जिसकी सुरक्षा में थी बेशमार दालत सिपह तिलिस्म की चार्थ इस तबाही और देश्चत से तबा सुनेधा के अवाम ने तिलिस्म के दारोगा खुद दुश्मनों के हवाले करके शांती खरीदने का फैसला किया क्या हम यह नहीं सोचेंगे? यह उस दुश्मन का मक्सब क्या है? उसके मन्जिल क्या है? चुनारगड रियासत के सामने आज ख़़ा है सबसे एहम यह सवाल कि तिलिस्म का दारोगा कौन है? लैवध कोई अंग नहीं बिगड़े है तुश्चाल उम्र की कष्टी पार कर चुकी पैसट सकता है मैं ही दारोगा परिचंदी और फिर दारोगा परिचंद फिलिस्म के उस पेचीदा गुन्नाम राज को रोशन करता है चुनारगड रियासत में पहुंचती है महरानी की मूबोली बहन शब्या की जुर्मा बहन रम्या कितनी भूली कितनी सुदर है महराज को पेश करोई खुश हो जाएकि रित्ट के दौरान महराज शिवदत रम्या का करते हैं आलिंगन और अपने शरीर के विश्व को उतार देते हैं रम्या के शरीर में जिससे हो जाती है उसकी अकसमाती मौत की दर्वना चीख को सुंकर जब श्वया जीः के पास पहूंचती है तो सन रहर जाते है और खेर पूंसरोग्ष तर्वाने साना कंपस्टा से अजए, अआप की आलत है? अच्छोग आपको अच्छोग को हमारे गाऊने साना बोटा है! वालत किसे एन क्याहत है भी आपका मुझा भाना इन में ठूल लुद में ठाह्छा है! प्राशी कोई नहीं बात नहीं, खामुश, क्या तुम जानते हैं कि चुरारगर में ज्यादा बोलने वाले कि जुबान तरस्ती जाती है, चलो चलो अधिया, अधिया, कौन है ये, ये किसको उठा के लेकिया है, ये, ये, किसको उठा के लेकिया है, ये, ये, इस अधागर का बेजान जिसमें, जिसे आप मिलना चाहती थी, लेकिन आज वो आप से मिलकर भी कुछ नहीं बोल पाएगी, क्योंकि इसकी आवाज को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया है, ये तो जित पहचाना आपने, ये वो ही है, सामिय, मेरी बेहन रमिय, ये सब कैसे हो गया, हाँ, कैसे हो ये सब, हथ्यारों ने इसकी जान ले लिए, इसका अंदर के ही इस मासूप की मौत का कारण बन गया, इस दुनिया में मेरा एक ही तो कोई अपना था, मेरी बेहन रमिय, वो भी मुझसे बहुत दूर चली थी, इस बेदस समाने की पडूर नसर ने उसे भी दस लिया, किसे किया यह सब, कौन हत्यारा है इस मासूप का, कौन राक्षत है वो, महराज, क्या बात है महरामी, कुछ परिशान से लग रही है, हाँ महराज, ये मेरी परम बहन है, उस रिष्टे से रभ मे अभी मेरी बहन हुई, उसके हत्यारे को जब तक सजा नहीं मिलेगी, वो पकड़ा नहीं जाएगा, मुझे भी चैन नहीं मिलेगा, आप खामुश क्यों है महराज? महराणी, ये तो आप अच्छी दरे जानती हैं कि शुद्दत का चनारगल, अपने न्याई के ये मशूर है, और शुद्दत को अपने न्याई के बारे में कोई शक नहीं है, आपके न्याई के बारे में कोई कैसे शक कर सकता है महराज? पर मुश्किल ये है कि आपके राज्य में कोई जबान खोल नहीं सकता आज मेरी जबान खामोश नहीं रह सकी आज मेरी अंतर आत्मा रो पड़ी है मुझे न्याय दीजिए महराज आप परिशान क्यों है महराज रम्या का खूल चीख चीख कर आप इंसाफ की परियाद कर रहा है यह मौत एक उल्ची हुई पहली है महराज शिवतत का इंसाफ इस पहली को सुलचाएगा तभी वो आपके सामने आएगा पर आज तक एक भी मौत की कोई भी पहली सुलची नहीं महराज आज मेरी बेहन की मौत ने मुझे जंजोड दिया है महराज नहीं तो मैं हमेशा खामोश रही कितनी बार कितनी औरतों की दिल देहला देने वाली चीखे सुनी है मैंने यहाँ और उनकी नीली पड़ गई लाशों को भी देखा है मैंने और आज आज रम्या की लाश भी उसी तरह नीली पड़ गई महराज इसका मतलब इसका मतलब हट्या करने वाला कोई एक ही इंसान है जो एक ही तरह हट्या करता है हाँ महराणी हाँ और वो आदमी इसी राज महल का आदमी है तब तो यह बहुत भयानक बात है महराज महराज अगर मुझे इंसाफ नहीं मिला तो चंद्रकांता की कहानी ये माना है पुरानी नोगर विजेगर में थी तफुरा नोगर कथा जो राज कुमार चंद्रकांता से करता थप्रा चंद्रकांता से करता थप्रा सब यह जान गई है कि रामय का कातिल अज मेरी बेहन की मौत ने मुझे जंजोड दिया है महराज नहीं तुम्हें हमेशा खामोश रही कितनी बात कितनी ओरतों की दिल देहला देने वाली चीखे सुनी है मैंने यहां और उनकी नीली पड़ गई लाशो को भी देखा है मैंने और आज आज कम्या की लाश भी उसी तरह नीली बढ़ गई महराज इसका मतलब हत्या करने वाला कोई एक ही इंसान है जो एक हत्या करता है हां महराणी हां और वो आदमी इसी राज महल का आदमी है तब तो यह बहुत भयालत बात है महराज महराज अगर मुझे इंसाफ नहीं मिलाता तो तो यह शब्द सुनने का आदी मैंने शिव्दत सब्या चलती हो शिव्दत ली यह शब्द क्यों सुना क्योंके महराणी तुमको धरम दहन बंदी है शिव्दत का इंसाफ किसी और को नहीं बलकी सिर्फ शिव्दत का महताज है महाराज इतनी परिशानी वे कहां जा रहे हैं देखो किली परिश दुमके कर देखो हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ हाझ है işte हlaf हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है मा साहिब को शिक्तत का प्रणाम कैसी है मा साहिब आपको हैरानी होई होगी कि आपका ये शिक्तत आज आपके दर्बार में हाजर क्यों हुआ है तो सुन्य आपके दिमाग में दूफान सा उठ रहा है समझ में लिए था क्या करें आपका ये शिप्तत खाई और खंदक में भस चुका है मासाहिब सभ्या अपनी बेहन के हद्ट त्यारे के तलाश पर है कलावती उसका साथ सरूर देगी क्योंकि कलावती सभ्या को अपनी धर्म बेहन मानती है ऐसे हालात में अगर कलावती को ये पता चल गया कि शिप्टा तेक विश्पुरुष है तो वो इस सच्चाई को कभी बर्दाश्ट नहीं कर सके दी वह आत्मात्या करें की मासाहिब और अगर उसने आत्मात्या नहीं की तो मासाहिब वो हमें बेहत गिरी हुई नजरों से देगी थी आप तो चानती है मासाहिब आपको ये शिप्टत कलावती को कितना चाहता है शिप्टत कलावती के बगएर जिंदा नहीं रह सकता और नहीं उसकी नत्रत को से सकता है मासाहिब कलावती आपके शिप्टत को देवता मानती है देवतार अब आपके पताईए शिप्टत क्या करें क्या करें शिप्टत कोई रास्तत दिखाये मासाहिब कुछ पास का देखाई है बेवे, मैंने तो आपको अपने अम्रज जैसे दूद पर पाला था लेकिन शिव्दत आपके भाग के मैं तो जहर लिखा था आपने विश्ख को अपनाया और इसका यही अन्जाम होना था उसी वज़े से आज आप इस कहरी उल्शन की मुकाम पर खरे हैं यह कैसा तुलस में है सारी दुनिया जानती है कि महराज की मा मर चुके है पर यह तो मुझूद है मेरी सामने है महराज शिव्दत में इतनी काली जंदगे के बारे में मुझसे कुछ नहीं चुपाया फिर यह वाग क्यों चुपाया आपको तो सब कुछ मालुमें मासा है कि आपका यह शिव्दत आपके बगएर एक पल तक नहीं रह सकता है उस आम रपाली की वज़ए से जब जब आपका अपमान होता यह जब कभी आप पे जातन की जाती तो आपका यह शिव्दत परदास नहीं कर सकता था मासाहिब शिव्दत के भीतर एक चॉला मुखी धदगने लगते थे मुझे सब कुछ याद है मेरी खादेश, तुमने तब आम रपाली को जहर की समुल्द में डगोकर उसकी जान ले ली थी हाँ मासाहिब, हाँ शिव्दत के भीतर तब अपनी मासाहिब के लिए बहुत दखती हुई जवाला मुखी भाट पड़ती थी लेकिन ये कितना भयानक है कि आपके जवाला मुखी का लावा आज भी बहता जाता है और आप हत्ते आएं कंते जाते ही हत्ते आएं, हत्ते आएं, हत्ते आएं और हत्ते आएं मासाहिब आप क्या चलके साइब में ये शिव्दत अपनी उल्जिनों का रास्ता तलाश करने है और आपनी आपनी आपने उसी शिव्दत पर आरोप लगाया जाए बेवी बेहन का कातिल है महराज शिव्दत साइब, हाँ, शिव्दत के भीतर तब अपनी मा साइब के लिए वो ददखती वोई ज्वाला मुखी भाट पड़ती थी लेकिन ये कितना भयानक है कि आपके ज्वाला मुखी का लावा आज भी बेहता जाता है और आप हत्ते आएं करते जाते हैं हत्ते आएं हत्ते आएं और हत्ते आएं हुआ साइब की आपके आँ चलके साइब में यी शिव्दत अपनी उलजनों का रास्ता तलाश करने आया था और आपनी आपने उसी शिव्दत पर आरूप लगाए जिस नभी या आने की जुर्ट की वो शिव्दत के राज महन में फारण हादर हूँ इस खंजर में गुस्ताकी की है इसे एक मौका और दीजी आपकी गुनागार आपके सामने करिये बारा मौके सिसे दियो को सकता है बारा मौके समšता खंजर की caliber की कीinct युGroup की इससे बारा आतलत है कि तुम यू बता सकती हो कि इस लोग में क्या छुपा हुआ है? कुछ हंजाने अफसाने? और कुछ छुपे हुए राज? शिर्टत के राज जानने की जो भी कोशिश करेगा, उसे इस लोग की तरह पुचा दिया जाएगा. तुम्हारे कदमों की आठ सुनते ही, शिर्टत ये जान गया था कि ब तुम ही हो. तुम्हारे से वह कोई और होता न तरह? तो ये खंजर उसी वक्त उसके सीने को पार कर चाता. आपकी इस मेरबानी का सबब और मतलब? सबब ये है, कि इतनी बड़ी इस दुनिया में शिर्टत का राज चानने वहला. तुम ही एक अकेली औरत हो तरह. मुझे अपने पर बहुत फक्र होता है, कि आपने मुझे इस लाइक समझा. लेकिन तब आपने मा सहाब के जिन्दा होने के राज से मुझे महरूम क्यों रखा? तरह, ये राज नहीं. ये राज दर राज है. यानि कि राज के भीतर चुपावा एक और राज. ये राज होने कि रुझे हो लाज होने के राज मुझे पर इस नहीं.